हाई अब्रिवन, आच्छी, आच्छी, सॉरी, क्या करें, स्नीज पर तो किसी का कंट्रोल नहीं होता ना, स्नीज तो ना जगा देखती है और ना ही समय, और अगर किसी ने स्नीज को आने से रोका, तो स्नीज आपकी जान के लिए खत्रा भी साबित हो सकती है, आप सोच रहे ह होंगे आज हम स्नीज पर क्यों बात कर रहे हैं, दरसल एक वाक्या हो गया है, एक 34 साल के वेक्ती ने अपनी स्नीज को रोक कर अपनी तब्यत खराब कर ली, और इसकी सजा उने ये मिली कि उनकी स्नीज ने उने हॉस्पिटल तक पहुंचा दिया, डॉक्टर सैट, अ 34-year-old man was hospitalized for a week after he attempted to hold his mouth and nose closed to stop a sneeze and wound up tearing a hole in his throat, when doctor examined the patient, they come to know the patient had burst a hole in his throat and sent air bubbles into the deep tissue of his chest, but now the patient is fine, thank God, but please you will never do this, अगर चींक आती है तो चींको और प्यार से कहो sorry, this is good for you, thanks for watching, hi everyone